हेलो एवरीवन, क्या हाल है आपके। आज हम बात करने वाले हैं class 6 chapter 14 water. तो सबसे पहले बात करते हैं what is water. Water is a tasteless and odourless liquid at room temperature and molecular level it composed of hydrogen and oxygen in a specific ratio. Water हमारा जल जिसको बोलते हैं, पानी जिसको बोलते हैं, वो क्या है? वो एक लिक्विड है रूम टेम्परेचर पे। और क्या होता है कि, अ, पानी को हम बहुत सारी चीज़ों में यूज़ करते हैं, तो वो क्या है, वो किसी चीज़ का कॉम्बिनेशन होगा। किस चीज़ का कॉम्बिनेशन है? वो हमारा दो मॉलिक्यूल्स का कॉम्बिनेशन है, oxygen and hydrogen. तो oxygen और hydrogen दोनों मॉलिक्यूल्स का एक स्पेसिफिक रेशो में combination means H two O. तो उसका जो कॉम्बिनेशन बन रहा है उसको क्या बोलते हैं हम? Water बोलते हैं, ठीक है। It is precious, fundamental and the most essential substance required for the existence of life on earth and existing in solid, liquid and gaseous state. कि भैया क्या है कि सबसे जरूरी, सबसे नेसेसरी जो चीज है वो क्या है? Water है। अगर हमें जिंदा रहना है, मीन्स हमें नहीं, किसी भी ऑर्गेनिज्म को अगर अर्थ पे रहना है तो क्या होगा, उसके लिए, उसकी लाइफ के लिए नेसेसरी हो जाएगा Water, ठीक है ना। Without water there is no life. आपने कई बार सुना भी होगा कि, अ, जल ही जीवन है, दीवारों पे लिखा देखा होगा, बहुत सब जगह आता है इस तरीके से कि जल का संरक्षण करो ये वो, तो कहते हैं जल ही जीवन है। तो मीन्स क्या है कि water is life. Why, why water is life? Because water is necessary for life. कि जिंदा रहने के लिए एक मुलाकात जरूरी है सनम, वो वाला नहीं, जिंदा रहने के लिए पानी जरूरी है। अगर पानी, पानी नहीं होगा, जल नहीं होगा, Water नहीं होगा, तो कोई भी एनिमल, कोई भी ऑर्गेनिज्म अर्थ पे नहीं होगा, ठीक है। बात करते हैं uses of water. अब Water के कहाँ कहाँ यूज करते हैं हम, कि हमने पढ़ तो लिया कि भाई इसके बिना हम, हमारी लाइफ ही नहीं है, तो Water का यूज कहाँ कहाँ करते हैं हम। Water use in our daily life activities like bathing, drinking, washing and cooking etcetera. कि भैया हम नहाते हैं, पानी को पीते हैं, ठीक है, कपड़े वगैरह धोते हैं, इस तरीके से खाना बनाते हैं, तो इन बहुत सारी चीज़ों में हम इसको पानी को यूज करते हैं। Farmers need a lot of water to irrigate the crops. कि फसलों को बड़ा करने के लिए तो क्या करते हो, पानी का यूज करते हैं, Water का यूज करते हैं। Factories need lot of water to produce the items required like paper, rayon, petroleum, refining, fertilizers, dyes, drugs and other chemicals industries. अब क्या होता है कि जितनी भी हमारी chemical industry हो गई, फूड इंडस्ट्री हो गई, या बहुत सारी हमारी क्लॉथ इंडस्ट्री हो गई, तो वो क्या यूज करती है, वो Water का यूज करती है वो स्पेसिफिक मटेरियल को बनाने के लिए। अब जो Water बोतल बनती है ना, जिसमें हम पानी पीते हैं, तो भैया उस बोतल को बनने में हमारा 3 से 4 लीटर पानी साफ हो जाता है। अब देखिए कि वो जो बोतल है जो 1 लीटर पानी कंटेन करके रखी हुई है, उसके लिए कितना पानी का वेस्ट हो गया। तो भैया उसको बनाने के लिए भी पानी चाहिए, तो इसीलिए पानी इतना जरूरी है। Water is use to generate electricity. अब जो हमारे घर में इलेक्ट्रिसिटी बिजली आ रही है वो कहाँ से आ रही है? Hydro electric, hydro electric plants हैं हमारे, अ, जो डैम बनते हैं किसी भी रिवर के ऊपर, तो वहाँ पे क्या होता है कि वहाँ पे पानी इकट्ठा कर लिया जाता है और उसमें डैम के अंदर से पानी को बाहर निकाला जाता है स्पीड से, इससे टरबाइन घूमते हैं, तो उससे हमारी क्या मिलती है, इलेक्ट्रिसिटी मिलती है। तो इलेक्ट्रिसिटी मिलती है जो हमारे घर में आती है, ठीक है ना। तो water is the home of many aquatic organisms, कि जितने भी ऑर्गेनिजम्स पानी में रहते हैं उनके लिए क्या है, वो घर है। जैसे अर्थ मीन्स लैंड हमारा क्या है, होम है, यहाँ पे हम रहते हैं। इसी तरीके से जो बाकी ऑर्गेनिज्म होते हैं उनका घर क्या है, पानी है। बहुत से जैसे फिशेज हो गई, शार्क हो गई, व्हेल हो गई, क्रोकोडाइल्स हो गए, टर्टल्स हो गए, इन सब का घर क्या है, Water है। तो ये Water में ही रहते हैं, कुछ अलग-अलग तरीके के अलग-अलग जगह पे रहते हैं। बात करते हैं Sources of Water कि Water के क्या-क्या सोर्सेज होते हैं। सबसे पहला सोर्स है Ground Water। Ground Water क्या होता है उसके बारे में बात करते हैं। Many cities are not near rivers or lakes. They use water that is stored underground. This water comes from rain that seeps into the ground. Ground water का मतलब, ग्राउंड का मतलब समझते हो कि जो धरती के मीन्स इस लैंड के अंदर जो पानी है उसको क्या बोलते हैं, हमने Ground Water बोल दिया, ठीक है। अब बहुत सारे शहर इस तरीके से किसी कोई भी नदी के पास नहीं है, तो क्या होता है कि वो उस Ground Water का यूज करते हैं। Ground Water को कैसे, जैसे, अ, ट्यूबवेल्स होती है तो वो उसको पानी को Ground Water से निकाल लेते हैं, मतलब ग्राउंड जो Water होता है उसको बाहर निकालते हैं थ्रू ट्यूबवेल्स या फिर पंप्स होते हैं, तो उन, उनके थ्रू वो Water को निकालते हैं। तो Ground Water का यूज कर रहे हैं मतलब, ठीक है ना। वो रेन, रेन से जैसे बारिश हुई तो वो धीरे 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 ग्राउंड लेवल ऊपर की तरफ आने लग जाता है जब हमारी रेन होती है। सेकंड पॉइंट आता है rivers. Rivers carry water, organisms and important gases and nutrients to many areas. They also help drain rainwater and provide habitat for many species of plants and animals. As they make their way to the sea, rivers help shape and feature of the earth. अब भैया इतना सारा काम रिवर करती है। किस तरीके से कि जो रिवर्स होती है, रिवर्स में बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स होते हैं, बहुत सारे अलग-अलग तरीके के प्लांट्स होते हैं। रिवर्स के पानी में बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स बह के आते हैं। रिवर्स हमारा बहुत सारा काम करती है, मतलब इरिगेशन का काम भी करती है, खेतों में पानी देने का काम भी करती है, और हमारी एक अर्थ को एक स्पेसिफिक शेप भी देती है, ठीक है ना, क्योंकि रिवर्स अपना रास्ता खुद बनाती हैं। बहुत सारी हम, हमने जैसे मैन मेड है, मैन मेड रिवर्स भी हैं और कुछ नेचुरल है। जो नेचुरल रिवर्स होती है भैया वो अपना रास्ता खुद बनाती है, उसको किसी की, किसी भी रास्ते दिखाने की जरूरत नहीं पड़ती है। Humans use river for irrigation, in agriculture, for drinking water, for transportation, to produce electricity through hydraulic dams and for leisure activities like swimming and boating. क्या है कि इन चीज-, इन सारी चीज़ों में हम यूज़ करते हैं भैया। कोई इरिगेशन में यूज़ कर रहा है, कोई ट्रांसपोर्टेशन में यूज़ कर रहा है, कोई भैया, अ, जैसे गेमिंग हो गई या, या फिर स्विमिंग हो गई, तो इस तरीके से इनमें बहुत सारी चीज़ों में हम उसको यूज़ करते हैं, राइट। थर्ड पॉइंट बात करते हैं lakes. The water in lakes come from rain, बारिश से आएगा, स्नो, अब बर्फ पड़ते उससे आएगा, मेल्टिंग आइस, बर्फ पिघल रही उससे आएगा, streams and ground water seepage. Most lake contain fresh water. All lakes are either open और क्लोज। ये जो लेक्स होती है ना वो इस तरीके से होती है कि भैया वो ना तो कोई भी पॉन्ड होती है और ना ही वो रिवर होती है, वो बंद होती है, लेकिन वो क्या होती है, एक लंबे से एरिया में वो रहती है। जैसे नदी होती है, रिवर होती है, उस तरीके से उस शेप में होती है, बट वो उस जैसी बिल्कुल भी नहीं होती है। वो क्या करती है भैया, जैसे बारिश हुई तो उसमें पानी आया, या फिर हमारा जो Ground Water है वो बढ़ा तो उसके अंदर पानी आया, या फिर, अम, जैसे बर्फ पिघल गई तो उसके अंदर पानी आया। तो ये इन सभी तरीकों से उसके अंदर क्या आता है, पानी आता है। इन्हीं की वजह से उसमें उसका जो Water लेवल होता है वो बढ़ता है। ये हमारी सॉल्ट Water लेक भी होती है और ये नॉर्मल Water जिसको बोलते हैं, ठीक है, वो लेक भी होती है, ठीक है ना। मीन्स कुछ सॉल्ट Water लेक होती है, कुछ हमारी नॉर्मल Water लेक होती है। तो कुछ में जो नॉर्मल Water लेक होती है उसमें अलग तरीके के ऑर्गेनिजम्स रहते हैं और जो सॉल्ट Water लेक होती है उसमें अलग तरीके के ऑर्गेनिज्म रहते हैं, ठीक है। तो, अ, ये भी हमारे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हमारे इन्वायरमेंट में, राइट। बात करते हैं rainwater, क्योंकि rainwater भी एक सोर्स है हमारा। Rain water, rain water is the purest form of naturally occurring water. The raindrops in the cloud are always in their pure form. The first shower of river water contains dust particles, bacteria, germs and some dissolved gases present in the atmosphere. Subsequent so-, shower are free from such impurities. सबसे पहले वाली जो बारिश होती है वो क्या होगा, हमारे अर्थ है, अर्थ के ऊपर एक एटमॉस्फेयर है, मीन्स एयर की एक लेयर है, एक नहीं बहुत सारी लेयर है, स्ट्रेटोस्फीयर, थर्मोस्फीयर, एक्सोस्फीयर, बहुत सारी लेयर है। तो इ-, जो हमारा एनवायरनमेंट है उसकी लेयर्स हैं, तो जो वो लेयर्स हैं वो क्या होता है कि उन लेयर्स में अलग-अलग तरीके के, जैसे डस्ट पार्टिकल हो गए, डिफरेंट टाइप के बैक्टीरियाज हो गए, जर्म्स हो गए, तो वो उसकी लेयर में आ जाते हैं, उस लेयर में घूमने लग जाते हैं, एयर में फ्रीली सस्पेंडेड वो होते हैं, वो नीचे नहीं बैठते, ठीक है, एयर में फ्रीली वो घूमते रहते हैं। तो इसी तरीके से क्या हुआ कि वो जो पार्टिकल उसमें घूम रहे थे, वो फर्स्ट शॉवर, जो सबसे पहली रेन हुई, सबसे पहली बारिश हुई, तो वो उस, उस बारिश में मिलके नीचे जाएंगे, उस पानी में मिलके वो नीचे सेटल डाउन हो जाएंगे, अर्थ पे आ जाएंगे। उसके बाद वाली जो रेन होगी, उसके बाद वाली जो बारिश होगी, उसमें क्या होगा, वो प्योर फॉर्म होगी हमारे Water की, क्योंकि, अ, जो हमारा Water ऊपर गया, जो क्लाउड्स बने ना, क्लाउड्स हमारी प्योर फॉर्म होती है। इसी वजह से जो पानी, वो जो बारिश की फॉर्म में हमारा, मीन्स रेन की फॉर्म में जो नीचे आया है पानी, वो हमारा सेकंड, थर्ड, फोर्थ, उसके बाद बाद जो आते रहेंगे वो सारा सारा क्या हो गया, प्योर फॉर्म हो गया हमारी Water का। तो भैया ये भी हमारा बहुत अच्छा सोर्स है, rain water means rain water, water का बहुत अच्छा सोर्स है। बात करते हैं oceans. Oceans are the largest reservoir of natural water because streams and rivers flow in them. जितनी भी नदियां होती हैं वो सारी किसमें जाके मिलती हैं, ओशियंस में, समुद्रों में जाके मिलते हैं, आप सभी को पता है। Almost 97% of all water in oceans, कि भैया जितना भी पानी है लगभग उसका 97% कितने हैं, ओशियंस में। मीन 97% हमारे क्या है, लगभग साल्ट Water है 97%, ठीक है। But this water is too saline to be used for drinking, cooking, farming and manufacturing. इन सब के लिए भैया बहुत ज़्यादा साल्ट है उसमें, ठीक है ना, क्योंकि उसमें लगभग 3 से 4% तक साल्ट होता है, अ, 2 से 4% तक इतना लगभग साल्ट होता है उसके अंदर, ठीक है ना। तो मतलब इन चीज़ों में हम उसको यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा नमक होता है। Sea water contains all the impurities which are present in the river's water. It is salty due to the presence of salt in a large quantity. बहुत ज़्यादा अमाउंट में उसमें नमक होता है, इसलिए वो साल्टी होता है, ठीक है। और उसमें क्या है कि भैया उसके अंदर वो सारी इम्प्योरिटीज होंगी जो रिवर कोई लेके गई उसके पास, तो मतलब ये सारी जो इम्प्योरिटीज उस पानी के पास जो लेके गई, उस ओशियन के पास जो लेके गई, ये सभी के सभी इम्प्योरिटीज उसके पास प्रेजेंट होती हैं जो बाकी रिवर्स वगैरह में भी होती हैं, ठीक है ना। तो इस तरीके से हमारा ओशियन ये होता है। तो ये हमने अब ये पढ़े कि Water क्या होता है, Water के सोर्सेज क्या-क्या होते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक हमारा कंप्लीट हो चुका। बाकी नेक्स्ट पार्ट में पढ़ेंगे कि भैया ड्रॉट क्या होती है, फ्लड्स क्या होती है, Water को कैसे हम बचा सकते हैं, ठीक है, how to preserve Water, ठीक है, Water हार्वेस्टिंग। तो इस तरीके के जो, जो भी है हमारे, इन सबको पढ़ेंगे, फॉर्मेशन ऑफ क्लाउड पढ़ेंगे, ठीक है। तो भैया यहाँ तक अगर आपको कोई भी डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो, कोई क्वेरी हो, तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।